जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली उन सभी छात्रों के लिए है जो खुद नेवी, एयरफोर्स या एन डी ए की तैयारी करते हैं या उनके छोटे भाई बंधु तैयारी करते हैं या जितने भी पेरेंट्स देख रहे हैं उन सभी के लिए। आप सभी को पता है कि हमारी जो अकेडमी है कुचामन सिटी Rajsthan में है, commando academy के नाम से। गारंटी बेस चलाते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स के कॉल आते हैं, सर गारंटी किस बात की कि हम सौ परसेंट सिलेक्शन देंगे, इस बात की क्या गारंटी है? अगर आप सिलेक्शन, हमारा बच्चा हम आपके पास में छोड़ के गए, सिलेक्शन नहीं हुआ तो। दूसरी बात, सबसे कम फीस कि तीस हजार रुपए फीस है दो साल की। कितने की? दो साल की। और अगर दो साल में सिलेक्शन नहीं होता तो ये तीस हजार रुपए आपको बिल्कुल वापस दिए जाते हैं, यानी सौ परसेंट रिफंड। यानी अगर आपका बच्चा दो साल तक यहाँ रहता है और अगर दो साल में नौकरी नहीं लगता तो आपका एक रुपया भी नहीं लगता फीस का। अब सबसे पहला क्वेश्चन रहता है कि सर गारंटी है क्या सौ परसेंट हमारा बच्चा नौकरी लगेगा ही लगेगा? तो सबसे पहले मैं आपको ये चीज समझा देता हूं, उसके बाद मैं आगे की बात बताता हूं। जितने भी बच्चे देख रहे हैं आप इस वीडियो को थोड़ा अंतिम तक देखिए, आपके जीवन का या आपके छोटे भाइयों के जीवन के लिए बहुत जरूरी है। देखिए गारंटी सबसे पहले परिणाम डिसाइड करता है कि गारंटी क्या होती है। एस एस सी जी डी आप सभी जानते होंगे, एस एस सी जी डी का भी एग्जाम हुआ था जिसमें इक्यावन में से चालीस बच्चे हमारे पास, इक्यावन में से चालीस बच्चे पास है, तो आप अनुमान लगा लिए इसी को गारंटी बोलते हैं, इसी को गारंटी बोलते हैं। हम पैसे देके कहीं नौकरी नहीं लगवाते हैं कि हम कोई एजेंट है, ऐसा कुछ नहीं है। पैसे पकड़ो तीन लाख रुपए और नौकरी लगवाओ, तो ऐसा कुछ नहीं है। हम गारंटी इस बात की लेते हैं कि जैसे हमारे पास में इक्यावन बच्चे थे उसमें से चालीस बच्चों का सिलेक्शन, तो ये आंकड़ा ही गारंटी है। अब गारंटी होती क्या मैं आपको बताता हूं। देखिए गारंटी क्या होती है, जो बच्चा हमारे पास में गारंटी बैच में आता है उसकी गारंटी, उसकी बोलते हैं जिम्मेदारी। जिम्मेदारी ही सबसे बड़ी चीज है। अगर हम हमारा काम जिम्मेदारी से करें तो बिल्कुल सौ परसेंट परिणाम रहता है। हो सकता है कि पांच दस बच्चे ऐसे हो जो पढ़ाई में काफी कमजोर हो तो उनको समय ज्यादा लग जाए, लेकिन नौकरी पक्का लगेंगे। इसके पीछे रीजन क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो गारंटी बेच रहता है इसकी मैं रूटीन बताता हूँ। जो भी बच्चा रहता है इस बेच में, हम इस बच्चे को पूरे दिन जो इन्वायरमेंट रहता है वो इस प्रकार से रहता है कि जब भी कंपटीशन एग्जाम में हमारा मेन फोकस, जैसे दो साल का हम बेच चलाते हैं कि दो साल के अंदर अगर आपका बच्चा नौकरी नहीं लगता तो हम आपकी संपूर्ण फीस लौटा देंगे। अब आप खुद सोचिए कि हम जो आपसे फीस लेते हैं दो साल में अगर हमने आपको लौटा दी तो हम तो कर्जे में डूब जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि दो साल तक यानी लगभग सात सौ दिन तक अगर हमारे पास में कोई बच्चा रहता है तो सबसे पहले आप सोचिए कि वो बच्चा सात सौ दिन तक पढ़ता है पूरी जिम्मेदारी के साथ, तो क्या वो एक छोटी सी नौकरी नहीं लगेगा? आप खुद सोचिए, आप भी समझदार, ऐसा हो नहीं सकता।
वही हम करते हैं। और इसमें कुछ कोई जादू टोना या कोई पैसे देने वाला काम हम नहीं करते कि हम कहीं एजेंटों को लाख रुपए पांच लाख रुपए दे दिए और आपका बेटा नौकरी लग गया, ऐसा नहीं है। हम क्या करते हैं, जो भी बच्चा, जैसे अभी हम नेवी एयरफोर्स पे जो बेच लॉन्च किया आप सबको पता है, जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं हम केवल सौ एडमिशन लेंगे, जिसमें से चालीस एडमिशन कंप्लीट है नेवी एयरफोर्स के बेच में। इस फीस में, इसके बाद में फीसें बढ़ जाएगी, इस फीस में ये फाउंडेशन बेच है, उसके बाद में जो बेच की फीस आएगी वो आपको बता दूं, जैसे हमारा एस एस जी डी का बेच है जिसकी फीस एक लाख तीस हजार रुपए है, वही फीस नेवी एयरफोर्स के बेच की रहेगी बाद में। ये केवल पहले सौ बच्चों के लिए फाउंडेशन बेच चलाया है, तो जितने भी बच्चे हैं वो अभी आ सकते हैं अकेडमी या अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। चालीस इसमें से सीटें फुल हो चुकी है, साठ सीट है, जो बच्चा आना चाहता है अभी से अपना एडमिशन करा सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए क्या होता है गारंटी बेच की परिभाषा आपको बता दूं। गारंटी बेच की परिभाषा ये है कि हम इन बच्चों को पूरा का पूरा जो सिलेबस अकॉर्डिंग टू वैकेंसी के अनुसार सिलेबस कराते हैं, नियमित समय पे इनकी क्लासें लगाना, इनको उठाना, लाइब्रेरी में ये पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं, सब जगह कैमरे लगा के नजर रखते हैं। बाद में हर शनिवार को इनका वीकली जो पढ़ाया गया उसका टेस्ट, हर संडे को जिस एग्जाम की तैयारी कर रहा उसका टेस्ट, बाकी रूटीन में डेली कम से कम एक टेस्ट पेपर देता है, जिसके नंबर हम आप जितने भी पेरेंट्स हैं उनके साथ में साझा करते हैं कि आपके बच्चे के इतने नंबर आए, और जैसे मान लो सौ बच्चे हैं तो उसमें से आपके बच्चे की रैंक कौन सी है, तो उससे आपको भी पता चल जाएगा कि आपका बच्चा कितना पढ़ा लिखा है, क्या उसका क्राइटेरिया है, कहां पर वो चल रहा है, ठीक है। दूसरी बात, वो सुबह जैसे चार बजे से लेकर चार एम हमारे यहाँ पे उठाने का समय है, तो चार बजे से लेकर आठ बजे तक वो सेल्फ स्टडी करता है, मतलब कि आधा घंटा फ्रेश होने का छोड़ दिया, उसके बाद में तो सेल्फ स्टडी में उसको डाउट सॉल्व कराते हैं साथ में, यानी जो स्टाफ मेंबर रहता है, हर एक स्टाफ मेंबर एक एक घंटा वहां ड्यूटी करता है, तो उससे ये पता रहता है कि जो बच्चे कोई भी समस्या है वो निदान कर सके। अब हमारे यहाँ पे एक नियम है कि नाइन्टी परसेंट उपस्थित होना जरूरी है, ये नहीं लगभग आप एक साल में चालीस दिन से ज्यादा एब्सेंट नहीं रह सकते। तो एक बच्चे में कंटिन्यूटी बनी रहती है, लगातार वो पढ़ता रहता है, साथ में उसको लगातार जितने भी जो स्टाफ है या मैं खुद या जितना भी हमारी टीम है वो उनको वो इन्वायरमेंट देती है जिस प्रकार से पेपर होते हैं, ऑनलाइन उनको इस प्रकार से टेस्ट लिए जाते हैं कि किस प्रकार से टेस्ट होगा उनका, ये चीजें, और एकदम जिम्मेदारी के हिसाब से काम किया जाता है कि हाँ भाई अभी से अभी तक इस प्रकार की क्लास लेनी अनिवार्य है, पढ़ना अनिवार्य है, टेस्ट में नंबर लाना अनिवार्य है, अगर नहीं लाएगा तो उसकी कंप्लेन होगी, उसको अलग टाइम पे पढ़ाया जाएगा, उसकी रेस्ट खत्म कर दी जाएगी। मान लीजिए कोई बच्चा मकरागिरी करता है, टेस्ट लेते हैं, उसका टेस्ट में अगर परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है तो जैसे उसका रेस्ट टाइम होता है, जैसे दिन में साढ़े बारह बजे से खाना स्टार्ट होकर फिर तीन बजे तक रेस्ट टाइम है, तो उसका क्या होगा, साढ़े बारह बजे से एक बजे तक खाना हो जाएगा, एक बजे से वापस उसकी क्लास लग जाएगी। तो यानी उस बच्चे को पढ़ना हम मजबूर करते हैं कि आपको पढ़ना ही पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं। साथ ही जैसे शाम का उसका गेम टाइम है वो बंद हो जाता है, अगर वो रिजल्ट नहीं देता तो उसका गेम टाइम बंद हो जाता है।
तो धीरे धीरे उसको मजबूर कर देते हैं पढ़ने के लिए। मजबूर इसलिए करते हैं क्योंकि मुझे पता है जितने भी पेरेंट्स या जितने भी जो बच्चे हैं नेवी, एयरफोर्स और आर्मी की तैयारी करते हैं या डिफेंस की तैयारी करते हैं, उन सबके परिवार की जो पारिवारिक स्थितियां हैं बहुत खराब होती है। और इसलिए हमारा टारगेट रहता है किसी भी कंडीशन में आपका बच्चा नौकरी लगना बहुत जरूरी है। यही गारंटी बैच है, यानी उसका सही हिसाब से टेस्ट लेना, उसको सही इन्वायरमेंट देना, सही सिलेबस देना, सही प्रकार से तैयारी कराना। अगर वो नहीं पढ़ता तो उसको मजबूर करना पढ़ने के लिए, उसका रेस्ट टाइम खत्म कर देते हैं हम, तो अपने आप वो पढ़ने लग जाता है और पांच से दस पंद्रह बीस दिन के अंदर अंदर वो एक ढर्रे में ढल जाता है। उसके बाद में उसके धीरे धीरे अपने आप उसकी जो बुद्धि है वो बढ़ जाती है और बच्चा पढ़ने के एनवायरनमेंट में आ जाता है। अब आप सोचिए कि इस प्रकार बच्चा अगर दो साल तक कहीं तैयारी करे तो आप खुद मुझे इस बात का आंसर कर दीजिए, क्या बच्चा नौकरी नहीं लगेगा क्या? इतनी बड़ी भी नौकरी नहीं है। अगर दो साल कोई बच्चा रंज की तैयारी करे तो I P S fight कर दे, तो आप सोचिए डिफेंस की तैयारी करने वाला बच्चा क्यों नहीं फाइट करेगा आर्मी नेवी। तो जितने भी बच्चे हैं आपको बता दूं जो तैयारी करना है, अभी ये बैच नया शुरू हो रहा है, तो आप बीस तारीख से पहले पहले इस बैच में एडमिशन ले सकते हो। हो सकता है कि बीस तारीख बाद में आपको सीट अवेलेबल ना हो। भाई जय हिंद, जय भारत।